Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. हम पढ़ रहे हैं कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स में आज हम बात करेंगे सुपर क्लास पाइसेस के अंतर्गत शामिल एक क्लास जिसको Osteichthyes कहते हैं उसके बारे में। क्लास जो Osteichthyes है उसको सुपर क्लास पाइसेस के अंतर्गत शामिल किया जाता है। Osteichthyes जो कि मछलियों की एक क्लास है, इसमें जो Bony fishes हैं उसको शामिल किया गया है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे इन मछलियों के जो Bony fishes हैं या Osteichthyes जो मछलियां हैं इनके सामान्य लक्षणों के बारे में, यानी General characters, और इन मछलियों का जो वर्गीकरण है उसके बारे में हम बात करेंगे। सुपर क्लास पाइसेस के अंतर्गत तीन क्लास शामिल की गई है, Placodermi, Chondrichthyes and Osteichthyes. Placodermi and Chondrichthyes को हम पूर्व वीडियो में जान चुके हैं। आज हम इन Bony fishes के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले Osteichthyes के बारे में समझते हैं कि ये कहाँ पर पाई जाती है। जनरली आपके आसपास जो रिवर हैं, जो नदियां हैं जिनमें फ्रेश वाटर बहता है, नदियों में फ्रेश वाटर पाया जाता है, उनमें Bony fishes ही आपको मिलेगी। कार्टिलेजिनस मछलियां सिर्फ और सिर्फ मैराइन हैबिटाट में पाई जाती है, लेकिन जो Osteichthyes जो मछलियां हैं वो मरीन वाटर में भी पाई जाती है और फ्रेश वाटर में भी पाई जाती है, यानी ये समुद्री पानी में भी पाई जाती है तथा स्वच्छ जल में भी पाई जाती है। इनका जो शरीर होता है बॉडी is streamline, जैसा कि सभी मछलियों के समान इनका शरीर भी स्ट्रीमलाइन होता है, बोट नुमा होता है। माउथ की बात करें कि माउथ की जो पोजीशन होती है इनमें सब में मोस्टली टर्मिनल होता है। जब हम इनको फिशेस को देखें या आपने कतला रोहू को देखा होगा तो आप इनको ध्यान से देखेंगे तो इनमें माउथ जो होगा वो आगे वाले, जो सबसे आगे वाला जो भाग है वहाँ पर दिखाई देता है। तो इस कंडीशन को कहते हैं टर्मिनल माउथ कंडीशन। एंडोस्केलेटन की बात करें यानी अंतःकंकाल की बात करें तो इन मछलियों में अंतःकंकाल बोन्स का बना हुआ होता है, इसलिए इन मछलियों को Bony fishes कहा जाता है।
एक्सोस्केलेटन की बात करें यानी बाह्य कंकाल की बात करें तो इनका जो बाह्य कंकाल होता है वो स्केल से यानी जो सल्क होते हैं सल्कों से मिलकर बना हुआ होता है। जो स्केल्स होते हैं वो साइक्लोइड, टिनोइड और गेनोइड प्रकार के होते हैं। यानी इन मछलियों में तीनों प्रकार के जो स्केल्स हैं वो पाए जाते हैं, लेकिन जो प्लेकोइड स्केल्स है वो इनमें नहीं पाए जाते हैं। प्लेकोइड स्केल्स का इनमें अभाव होता है। पर प्लेकोइड स्केल्स कार्टिलेजिनस जो कॉन्ड्रिक्थीज मछलियां हैं उनमें पाए जाते हैं। स्किन की बात करें तो स्किन में म्यूकस ग्लैंड पाई जाती है जो कि इन एनिमल्स को म्यूकस ही प्रदान करता है, लसलसा प्रदान करने का काम करता है। मछलियों में श्वसन की बात करें या रेस्पिरेशन की बात करें तो मछलियों के बारे में जब हमने सामान्य करेक्टर पढ़ा है वह हमने जाना है कि मछलियों में रेस्पिरेशन के लिए गिल्स पाए जाते हैं, जिसको हिंदी में गलफड़े कहते हैं। यानी जो मछलियाँ होती हैं उनमें रेस्पिरेशन के लिए गलफड़े पाए जाते हैं, लेकिन इनकी संख्या में डिफरेंस होता है। कार्टिलेजिनस फिशेज में हमने जाना कि वहाँ पाँच से सात जोड़ी में गिल्स पाए जाते हैं, लेकिन जो Bony fishes हैं यानी Osteichthyes जो मछलियाँ हैं उनमें फोर पेयर्स में गिल्स पाए जाते हैं। और ये गिल्स क्या होते हैं, which are covered by an operculum on each side. यानी ये जो मछलियाँ होती हैं इनमें जो गिल्स पाए जा रहे हैं वो ओपरक्यूलम के द्वारा कवर्ड रहते हैं दोनों साइड से। यानी ओपरक्यूलम क्या स्ट्रक्चर है जो गिल्स को ढकने का काम करती है। ये एक ढकने के समान, ढक्कन के समान काम करती है और जो गिल्स होते हैं बाहर की तरफ से हमें दिखाई नहीं देते हैं। जैसा कि आप फ्रेश वाटर मछलियों को देखते हैं कि आप एक आई के पास में आँख वाला जो भाग है उसके पास में एक फ्लैश, एक मोटा स्कल के समान स्ट्रक्चर होगा, उसके नीचे की तरफ जब आप उसको थोड़ा सा ऊपर उठाओगे तो वहाँ पर आपको गिल्स दिखाई देंगे और गिल्स रेस्पिरेशन का काम करते हैं। इसके अलावा जो रेस्पिरेशन में मदद करने के लिए Bony fishes में एयर ब्लेडर पाए जाते हैं, जिसको हिंदी में वायु आताशय कहते हैं।
ये एसेसरी रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह काम करते हैं, सहायक श्वसन अंग की तरह काम करते हैं। इसके अलावा ये इन मछलियों को regulate buoyancy and hydrostatic pressures, इन मछलियों में बाउंसी यानी ये आराम से डूब नहीं जाए उस तरह का ये उसको उत्प्लावनता प्रदान करता है या इनमें हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर की तरह काम करता है ताकि ये मछलियाँ उस पानी में आराम से फ्लोट कर सकती है, तैर सकती है। And in lung fishes they are use in respiration. आगे हम एग्जाम्पल पढ़ेंगे कि कुछ मछलियाँ ऐसी होती हैं जिनमें लंग्स पाए जाते हैं जो कि रेस्पिरेशन का काम करते हैं। अब हम समझते हैं आगे और कैरेक्टर्स के बारे में। एम्पुला ऑफ लोरेंजनी, जिसको हमने कार्टिलेजिनस मछलियों में थर्मोरिसेप्टर के रूप में पढ़ा था, इन मछलियों में ये जो थर्मोरिसेप्टर है वो एब्सेंट होता है, यानी जो एम्पुला ऑफ लोरेंजनी नहीं पाया जाता है। इन मछलियों में पूंछ की बात करें, यानी पूंछ किस तरह की होती है, तो ये होमो सर्कल टाइप की पूंछ होती है, यानी हम यूँ कहें जैसे कि पीछे के भाग में इस तरह की इनकी पूंछ पाई जाती है इन मछलियों में, जिसको हमने नाम दिया है ये होमो सर्कल टाइप की हो गई, यानी इसमें जो दोनों लोब्स होंगे वो समान प्रकार के होंगे। डाइजेशन की बात करें यानी पाचन की बात करें तो लीवर इसमें ट्राइलोब्ड होता है, लेकिन जो कार्टिलेजिनस जो फिशेज हैं उनमें बाइलोब्ड लीवर पाया जाता है। क्लोइका यहाँ पर एब्सेंट होता है। जो Osteichthyes जो मछलियाँ होती हैं उनमें क्लोइका नहीं पाया जाता है, जबकि जो कार्टिलेजिनस जो फिशेज थी उनमें क्लोइका पाया जाता है और Bony fishes में क्लोइका एब्सेंट होता है। एनस पाया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं सर्कुलेशन की। हार्ट is two chambers, जो हृदय होता है इनमें उसमें दो चैम्बर पाए जाते हैं, एक होता है ऑरिकल और दूसरा होता है वेंट्रिकल। यानी यूँ कहें एक हो गया आलिंद और एक हो गया निलय। ऐसे हार्ट को हमने नाम दिया है venous heart. They are cold blooded animals. मछलियां हैं वो सभी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, या हम कहें पोइकिलोथर्म्स एनिमल हैं, या हम कहें एक्टोथर्म्स एनिमल्स हैं।
अब हम समझते हैं एक्सक्रीशन को, यानी उत्सर्जन को। एडल्ट किडनी, एडल्ट में किडनीज पाई जाती है और उसका टाइप होता है मीजोनेफ्रिक किडनी होती है। एक्सक्रीटरी पदार्थ के रूप में इसमें यूरियोटेलिक होते हैं। इसके अलावा ये tri methyl amine oxide T M A O का भी कुछ मात्रा में सिक्रीशन करती है और बहुत ही कम मात्रा में अमोनिया का भी सिक्रीशन करती है। नर्वस सिस्टम जो तंत्रिका तंत्र होता है उसमें टेन पेयर्स क्रेनियल नर्व्स पाई जाती है। और हम बात करें रिप्रोडक्शन की यानी प्रजनन की, तो मेल और फीमेल दोनों मछलियों सेपरेट होती हैं। क्लास्पर ऑर्गन एब्सेंट होता है। जो Bony fishes होती है उनमें क्लास्पर ऑर्गन नहीं पाया जाता है, जो कि कार्टिलेजिनस फिशेज में पाया जा रहा था और वह मेल गेमीट को ट्रांसफ़र करने में मदद कर रहा है। फर्टिलाइजेशन जो निषेचन की जो प्रक्रिया होगी वो एक्सटर्नल होगा, यानी बाहरी निषेचन होता है, बॉडी के बाहर यानी शरीर जो होता है उसके बाहर निषेचन की प्रक्रिया संपादित होती है। They are mostly oviparous, ये अधिकांश सदस्य अंडे देते हैं और इनमें डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, जैसा कि सभी मछलियों में जो विकास होता है वो प्रत्यक्ष प्रकार का होता है। कुछ एग्जाम्पल्स जैसे मैराइन फिश के एग्जाम्पल एक्जोसिटस, आगे हम इसका डायग्राम देखेंगे जिसको फ्लाइंग फिश कहते हैं। हिप्पोकैम्पस जिसको सी हॉर्स कहते हैं। फ्रेश वाटर लेबियो, कतला एंड क्लेरियस जिसको मंगूर भी कहते हैं। ये फ्रेश वाटर मछलियों के एग्जाम्पल्स हैं, यहाँ से यहाँ तक लेबियो, कतला एंड क्लेरियस। नेक्स्ट हम बात करते हैं इन मछलियों का जो classification है उसके बारे में, यानी क्लास Osteichthyes मछलियों का classification. Classification में Osteichthyes मछलियों को यानी Bony fishes को दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है। एक सब क्लास है सार्कोप्टेरिजाई, दूसरी जो सब क्लास है एक्टिनोप्टेरिजाई। एक हो गई सार्कोप्टेरिजाई एंड सेकंड हो गई एक्टिनोप्टेरिजाई।
सार्कोप्टेरिजाई को दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। फिर से ध्यान देंगे, सार्कोप्टेरिजाई को हमने दो ऑर्डर में डिवाइड किया है, जिसमें फर्स्ट है क्रॉसोप्टेरिजाई एंड सेकंड ऑर्डर है डिप्नोई, यानी ये दोनों ऑर्डर इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं जो सब क्लास एक्टिनोप्टेरिजाई हैं उसके 19 ऑर्डर हैं, जिसको हम एक बार देख लेते हैं। पहला ऑर्डर है पॉलिप्टेरिफॉर्मिस, सेकंड है एसिपेंसरीफॉर्मिस, थर्ड है एमीफॉर्मिस, फोर्थ है सेमियोनोटीफॉर्मिस, फिफ्थ है क्लोइपीफॉर्मिस, सिक्स्थ है स्कोपेलीफॉर्मिस, सेवन है साइप्रिनीफॉर्मिस, एट नंबर पे है एंगुइलीफॉर्मिस, नाइन्थ पे है बिलोनीफॉर्मिस, टेंथ पे है सिग्नेंथीफॉर्मिस, इलेवेंथ पे है चानीफॉर्मिस, ट्वेल्व पे है सिम्ब्रांचीफॉर्मिस, थर्टीन पे है मास्टासिम्बेलीफॉर्मिस, फोर्टीन पे है पर्चीफॉर्मिस, फिफ्टीन पे है स्कॉर्पेनीफॉर्मिस, सिक्सटीन पे है प्लूरोनेक्टिफॉर्मिस, सेवनटीन पे है एकाइनीफॉर्मिस, एटीन पे है टेट्राओडोंटीफॉर्मिस एंड नाइनटीन एंड लास्ट वन है लोफीफॉर्मिस। इस तरह एक्टिनोप्टेरिजाई के 19 ऑर्डर हैं। सबसे पहले हम समझते हैं सार्कोप्टेरिजाई के अंतर्गत शामिल ऑर्डर क्रोसोप्टेरिजाई के बारे में। हम डिटेल में नहीं पढ़कर इनके एग्जाम्पल के बारे में समझने का प्रयास करते हैं। क्रोसोप्टेरिजाई का एक एग्जाम्पल हम यहाँ ध्यान रखेंगे जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है, जिस जो है लेटिमेरिया, जिसको सिंगल लिव लिविंग जीनस, ये एकमात्र जीवित वंश है, जीनस है, यानी उसके और दूसरे जीनस नहीं पाए जाते हैं। लिविंग फॉसिल फिश, इसलिए इसको लिविंग फॉसिल फिश कहा जाता है क्योंकि इसके अधिकांश सदस्य विलुप्त हो चुके हैं। इसके बहुत ही कम स्पीसीज जीवित मात्र है। इसका हम जैसे हम बात कर रहे थे, जीनस ही एक ही बचा हुआ है और जीनस के अंतर्गत और इसमें कुछ स्पीसीज ही शामिल बची हुई है, तो इसलिए इसको लिविंग फॉसिल फिशेस कहा जाता है। ओल्डेस्ट लिविंग वर्टिब्रेट्स, जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं उन सब में सबसे पुराने जीवित ये वर्टिब्रेट्स हैं। जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाया गया है, ये एग्जाम्पल है लेटिमेरिया का, जिसका आपको यहाँ पर इसके पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं। देखो इसमें ओपरकुलम भी पाया जा रहा है जो कि Bony fishes की विशेषता होती है। अब हम समझते हैं सार्कोप्टेरिजाई के अंतर्गत शामिल, ये तो था पहला ऑर्डर क्रॉसोप्टेरिजाई। एंड हम सेकंड ऑर्डर की बात करते हैं, वो है डिप्नोई। डिप्नोई बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये इनको लंग फिशेस कहा जाता है, यानी इसको फुफ्फुस मछलियाँ कहा जाता है। ये सार्कोप्टेरिजाई के अंतर्गत शामिल होती है। इसका वर्ड का मतलब समझते हैं डिप्नोई का। डिप्नोई दो वर्ड से, Greek word di and pnoi means two breathing से ओरिजिन हुआ है। मीन्स इसमें डबल ब्रीथर्स एनिमल्स होते हैं। ये दो तरह से इनमें रेस्पिरेशन होता है, ब्रीथिंग की जो प्रक्रिया होती है। इसमें जो रेस्पिरेशन के लिए गिल्स के साथ साथ लंग्स भी पाए जाते हैं, जो कि एयर ब्लेडर होते हैं, जो कि इनमें विकसित, विकसित होते हैं। इन्हें अंकल ऑफ एम्फीबिया भी कहते हैं, या हम यूँ कहें क्योंकि ये क्लोजली रिलेटेड है एम्फीबियंस के। एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें ओनली थ्री जेनरा प्रेजेंट हैं, जिसके एग्जाम्पल कई एग्जाम में आपको कंपटीशन एग्जाम में पूछा जा सकता है। आप जब अपने सब्जेक्ट की एग्ज़ाम देते हैं तो तीनों जो ये लंग फिशेस हैं इनके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। सबसे पहले नियोसेरेटोडस, इसको कहते हैं ऑस्ट्रेलियन लंग फिश। नेक्स्ट है प्रोटोप्टेरस, जिसको कहते हैं अफ्रीकन लंग फिश। नेक्स्ट है लेपिडोसाइरेन, जिसको साउथ अमेरिकन लंग फिश कहते हैं। डायग्राम में मैप के थ्रू इसका डिस्ट्रीब्यूशन दिखाया गया है। सबसे पहले आप यहाँ से देखिए लेपिडोसाइरिन, जो कि साउथ अमेरिका के रीजन में दिखाया गया है, ये पर्टिकुलर वहीं पर पाई जाती है। दूसरा है प्रोटोप्टेरस, जिसको कहते हैं अफ्रीकन लंग फिश, जो कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट्स में महाद्वीप में पाई जाती है। इसके अलावा नियोसेरेटोडस, जो कि ऑस्ट्रेलियन रीजन में पाया जाता है। तो ये जो तीनों जेनेरा की जो मछलियां हैं, लंग फिशेज हैं, वो तीनों को तीन कॉन्टिनेंट्स में जो महाद्वीप है उनमें पाई जाती है। अब हम समझते हैं एक्टिनोप्टेरिजाई के कुछ एग्जाम्पल्स।
जो दूसरी सब क्लास थी एक्टिनोप्टेरिजाई, उसके कुछ एग्जाम्पल्स हम देखते हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, जिसमें सबसे पहले एमिया। एमिया इसका जीनस है, सामान्य रूप से इसका नाम है बाउफिश, जिसको धनुष मछली भी कहते हैं, यहाँ पे आपको डायग्राम में जैसा दिखाया गया है। दूसरा एग्जाम्पल है लेपिडोस्टीसियस, जिसको हम कहते हैं गारपाइक और सी निडल, क्योंकि इसका जो हेड का पार्ट, हेड के आगे का जो भाग है, जो नोस्ट्रिल और इसके जो जोस हैं वो आगे निडल के समान हो जाते हैं, इसलिए इसको गारपाइक और सी निडल कहा जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं नोटोप्टेरस, चितलाना चितलाना स्पीसीज यानी चितल फिश कहते हैं इसको। चितलाना इसका जीनस है। जनरली राजस्थान में जो चंबल नदी है उसमें भी ये पाई जाती है नोटोप्टेरस नोटोप्टेरस के नाम से। नेक्स्ट हम देखते हैं लेबियो, जिसको रोहू या इंडियन कार्प कहते हैं, जो कि किसी भी फिश मार्केट में आपको आराम से इजीली आपको देखने को मिल जाएगी। बोटिया, नेक्स्ट कटला, ये भी आपको जो फिश मार्केट है उसमें आसानी से देखने को मिल जाएगी। वेलेगो, जिसको स्केललेस, स्केललेस फिश कहा गया है, यानी इसमें स्केल्स नहीं पाए जाते हैं, यानी जो इसकी जो बाहर की स्किन होती है उसमें सल्क एब्सेंट होते हैं, सल्क नहीं पाए जाते हैं, तो ये उन मछलियों में शामिल होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं एंग्विला, इसको ईल फिश कहते हैं और यह है कैटाड्रोमस माइग्रेशन शो करती है। कैटाड्रोमस माइग्रेशन क्या होता है, जिसमें एक मछली फ्रेश वाटर से यानी एक स्वच्छ जल से मराइन वाटर यानी समुद्री जल में माइग्रेट करती है, तो ऐसा माइग्रेशन कैटाड्रोमस माइग्रेशन कहलाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं एक्जोसिटस। एक्जोसिटस जिसको फ्लाइंग फिश कहते हैं, फ्लाइंग फिश, फ्लाइंग से उड़ने वाली मछली कहा जाता है। वास्तव में ये उड़ती नहीं है, सिर्फ ग्लाइडिंग करती है। इसमें जो पेक्टोरल फिन्स होता है वो काफ़ी बड़ा हो जाता है, जो इसको ग्लाइड करने में मदद करता है। नेक्स्ट बात करते हैं एकिनिस। एकिनिस को सकर फिश कहते हैं, या हम कहें चूसक मछली कहते हैं, क्योंकि इसमें जो एंटीरियर डोर्सल जो फिन्स होता है वो सकर में रूपांतरित हो जाता है, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है। ये जो सकर वाला भाग है, इसकी मदद से ये दूसरी मछली के ऊपर चिपक के रहती है, पाई जाती है। नेक्स्ट देखते हैं हिप्पोकैम्पस, जिसको सी हॉर्स कहते हैं, क्योंकि यह घोड़े के समान होता है, इसलिए इसको सी हॉर्स कहा जाता है। इसमें विशेषता ये होती है कि इसमें प्रेग्नेंट मेल कहा जाता है इसको। मेल को प्रेग्नेंट माना जाता है क्योंकि जो मेल होता है उसमें ब्रॉड पाउच पाया जाता है और उस ब्रॉड पाउच में यहाँ वाला जो आपको रीजन दिखाई दे रहा है, इस ब्रॉड पाउच में बहुत सारे छोटे-छोटे अंडे स्टोरेज किए जाते हैं। इन अंडों को बाद में मेल ही आगे प्रोपागेट, प्रोपागेट करता है, इंक्यूबेट करता है और इनको आगे वापस हेच, हेचिंग कराने का में भी मदद करता है। इस तरह ये पेरेंटल केयर का प्रॉपर्टी श्योर करता है। सेकेंडरी इस तरह की सेकेंड इस तरह का जो पेरेंटल जो केयर नेचर का पाया जाता है उसको कहते हैं सेकेंडरी विविपैरिटी। नेक्स्ट बात करते हैं लॉफियस, इसको कहते हैं एंगलर फिश या फ्रॉग फिश। जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, ये मेंढक के समान होने के कारण इसको फ्रॉग फिश या एंगलर फिश, क्योंकि इसके जो आपका हेड भाग है उसमें एक फ्लैशी मास्क लॉन्ग आपको स्ट्रक्चर जो दिखाई दे रहा है, ये प्रीडेशियस को पास में लाने से, यानी जो दूसरे जो एनिमल्स होते हैं, छोटी-छोटी मछलियाँ होती हैं, उनको पास में लाने की वजह से ये इसमें भोजन खाने में इसको मदद मिलती है, क्योंकि इसको दूसरे प्रकार का एनिमल समझकर कोई दूसरे एनिमल्स आते हैं और ये अपना भोजन उसको बना लेते हैं, और ये मॉडिफिकेशन होता है डोर्सल फिन का। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिग्नेंथस, जिसको पाइप फिश कहते हैं। पाइप के आकार के होने के कारण इसको पाइप फिश कहते हैं, मछली कहते हैं। नेक्स्ट है चना। चना जिसको स्नेक हेडेड मछली कहते हैं, क्योंकि इसका जो हेड होता है वो सांप के समान होता है, स्नेक के समान होता है। और इसके अलावा एक और फेमस एग्जांपल टेट्राडोन, जिसको पफर फिश कहते हैं या ग्लोब फिश कहते हैं। ग्लोब जैसा कि डायग्राम में दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ये मछली ग्लोब के जैसा होती है, बिल्कुल गोल हो जाती है। इसके अलावा ये क्या करती है, जब इसको महसूस होता है तो पानी अंदर स्वेल कर जाती है और ये फूल जाती है, और वापस जब बाहर कर देती है ये तो अपना ये नॉर्मल शेप इस तरह की आकृति में वापस आ जाती है। ये थी टेट्राडोन मछली की बात। ये थे जो Bony fishes हैं उसके कुछ एग्जाम्पल्स। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you.